हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो SSC कोचिंग सेंटर, दोस्तों आज की वीडियों बात करेंगे इंपोर्टन प्रेश्णों की जो एक्जाम में पूछा जाते हैं, तो चली स्टार्ट करते हैं, पहला कोशन आपका, छे बटे पांच में कितने एक बटे दस हैं, मतलब छे बटे पा आपको किलिये कराजिता हूँ, दो हैं, तो आपको कैसे करेंगे, चार में कितने दो हैं, या तो आप चार का फेक्टर करेंगे, दो कुड़े दो, मतलब दो आए जाएंगे आपके चार में, या फिर क्या करेंगे, चार में आप दो से भाग दे देंगे, कितनी बार है तो क्या करेंगे इस से इसमें भाग दे देंगे चार में दो से भाग दिया था दो पता चल गया छे बटे पांच में एक बटे दस से भाग दे देंगे तो दे दीजिए छे बटे पांच में भाग देना है एक बटे 10 से इस भाग को आप क्या करेंगे आप ये भाग वाली संख्या को आप गुडा में पलट देंगे तो क्या हो जाएगा ये 6 वट्टे 5 हो जाएगा इस भाग को आप क्या करेंगे गुडा में बदल देंगे तो ये वाली संख्या पलट जाएगी 12 आएंगे यहीं दोस्तों क्या होगा आपका सही आंसर हो जाएगा किलियर है उम्मिद करता हूँ क्वेशन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा अब देखते हैं अगला क्वेशन अगला क्वेशन है एक सही एक बटे दो में कितने एक बटे दो हैं तो क्या करेंगे इससे इसमें भाग दे देंगे तो पहले यहाँ पर इस संख्या को मैं लिख लेता हूँ एक सही एक बटे दो में कितने एक बटे दो हैं मतलब क्या करेंगे इसमें इससे भाग दे देंगे किलियर है तो पहले इसे साइफों में बना लेते हैं दो एक हम दो दो में एक जोड़ेंगे तीन बट्टे दो हो जाएगा भाग कितने से देना है एक बट्टे दो निसे देना किलियर है अब क्या करेंगे इस भाग को गोड़ा में पलट लेंगे तो यह 3 बच्टे 2 हो जाएगा गोडा में पटलेंगे यह वाली संख्यापकी पलट जाएगी 2 बच्टे 1 हो जाएगा अब 2 से 2 ही कट जाएगा अब कितना बचा उपर? 3 बचा यही क्या हो जाएगा आपका answer हो जाएगा तो एक सही एक बच्टे 2 में कितने एक बच्टे 2 आएगे? 3 आएगे option नमर B आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा मैं उम्मीद करता हूँ यह question भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा अब देखते हैं अगला question अगला question है 5 बच्टे 9, 8 बच्टे 9, 7 बच्टे 9, 4 बच्टे 9 में सबसे बड़ी भिन्न कौन है? सबसे बड़ी भिन्न पूछी गई है इसमें तो क्या करना है? आप क्या देखेंगे? हर सभी में समान दिया गया है किलिए रहे? सबी में हर समान दिया गया है तो क्या करना है? आपको देखना है बड़ी भिन्न पूछी गई है? तो आपका अंस सबसे बड़ा कौन सा है? जब हर समान दिया गया है तो आपको देखना है बड़ी भिन्न के लिए अंस किसका सबसे बड़ा है? तो आप देखेंगे 8 बड़ा है किलियर है तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी 8 बटे 9 option number C आपका यहाँ पर सही हो जाएगा किलियर है यह trick जब काम करती है जब आपका हर समान हो किलियर है हर समान रहेगा तो जिसका अंस बड़ा रहेगा वही आपके सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी किलियर दोस्तों अगला question देखते है अगला question है 3 बटे 7, 5 बटे 7, 6 बटे 7, 4 बटे 7 में सबसे छोटी भिन्न कौन सी है इस वार पूछलिया गया है सबसे छोटी भिन्न तो आप यहाँ पर चेक करेंगे हर सभी का समान है हर समान दे रखा है तो क्या करेंगे अंसी किसका छोटा है तो अंसी यहाँ पर छोटा है तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका answer हो जाएगा 3 बटे 7 किलियर है 3 बटे 7 option number B आपका सही हो जाएगा किलियर दोस्तों देखी मैं आपको बता देता हूँ जब आपका हर समान है जब आपका हर समान है और बड़ी भिन्न पूछी जाएगी तो जो अंसी सबसे बड़ा होगा वही सबसे बड़ी भिन्न होगी और जब छोटी भिन्न पूछी जाएगी हर समान है तो जो सबसे छोटा अंस होगा वही आपके सबसे छोटी भिन्न होगी यहाँ पर सबसे छोटा क्या है तीन है उपर तो यही आपसे सबसे छोटी भिन्न है यदि इसमें बड़ी भिन्न पूछ लेता तो देखिए हाथ सभी का सामान है बड़ा क्या है च्छे तो ये आपकी सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी च्छे वट्टे साथ किलियर दोस्तों ये हो जाएगी आपके सबसे बड़ी भिन्न लेकिन कि आप पूछा गया च्छोटी तो ये आपकी छोटी भिन्न हो जाएगी किलियर दोस्तों उम्मीद करता हूँ कंसर्प्ट किलियर हो गया होगा अब देखते हैं अगला क्वशन अगला question आपका निम्न मैंसे सबसे छोटे भिन कौन सी है इन मैंसे सबसे छोटे भिन क्या है तो इसे करने का देखिए क्या थरीका है अंश का हर का अंतर करेंगे दोनों का अंतर कितना आएगा दोस्तो एक आएगा तो एक से अंस में आप भाग देंगे 24 को एक से काटेंगे कितनी वारी जाएगा 24 वारी जाएगा किलियर है इनका भी अंतर करेंगे कितना एक अंतर एक आएगा अंतर आ जाएगा एक क्या करेंगे अंस में भाग देंगे एक से दस में भाग देंगे दस बार जाएगा इसका इन दोनों का भी अंतर करेंगे कितना आएगा एक आएगा एक से अंस में भाग देंगे कितनी बार जाएगा यहाँ पर निन्याने बार जाएगा और यहाँ पर भी क्या करेंगे अंतर एक का आएगा एक से अंस में भाग देंगे यहां से तो यही आपकी सबसे छोटी बिन हो जाएगी के लिए दोस्तों उम्मिद करता हूँ सभी की समझ में आ गया होगा करना क्या है पहले दोनों का अंतर करना है अंतर करने के बाद एक आए चाहे दो आए चाहे कितना भी आए उससे भाग देंगे उपरवाली संख्या में दे दिया 24 वारी गया इसमें भी दे दिया 10 वार गया इसमें भी दे दिया निन्याने वार गया इसमें दे दिया तो 68 वार गया अब सबसे छोटी बिनने के लिए क्या है सबसे जो छोटा होगा वही सबसे छोटी भिन होगी, तो option number भी आपका सही हो जाएगा, के लिए रहे भी आपकी सबसे छोटी भिन है, अब देखते दोस्तों अगला question अगला question है आपका, 2 बट्टे 3 3 बट्टे 4, 5 बट्टे 9, 7 बट्टे 9 में सबसे बड़ी भिन है, कौन से सबसे बड़ी भिन है दोस्तों यह आप से पूछा गया है, वही करेंगे दोनों का अंतर करेंगे, 2 और 3 का अंतर कितना आएगा, 1, 1 सूपर वाली संग्या भाग देंगे, कितनी बट जाएगा, 2 बार साथ का नौक अंतर कितना हैगा दो आएगा दो सूपरवाल संग्या भाग देंगे दो ती आई छे कट जाएगा एक बचेगा पॉइंट लग जाएगा दस हो जाएगा ठीक है दो पंजे दस कट गया आपसे क्या पूछा गया था सबसे बड़ी भिन्न है कौन सी सबसे बड़ है वही दोस्तों आपकी सबसे बड़ी भिन्न है यहां दो है यहां ती यहां 1.25 यहां पर 3.5 तो यह तीन है और यह साड़े तीन है कौन बड़ा है दोनों में तीन में और साड़े तीन में साड़े तीन बड़ा है तो यही आपके सबसे बड़ी भिन्न है यह किस से निकल क कौन है 1.25 तो ये आपकी सबसे छूटी भिन हो जाती के लिए आप उम्मीद करता हूँ कोशन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा आप देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है आपका 2 वट्टे 3, 3 वट्टे 5, 5 वट्टे 6 में सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी भिन का अंतर क्या है तो सबसे पहले क्या करेंगे इन में हम सबसे बड़ी भिन और सबसे छोटी भिन पता करेंगे तो कैसे पता करेंगे दो बटे तीन में इनका अंतर कितना आ जाएगा एक का अंतर रहेगा एक का उपरवाले संग्यां भाग देंगे कितनी वार जाएगा दो बार जाएगा तीन में और पांच में कितने का अंतर दो का एक सूपरवाल संग्य हम भाग देंगे कितनी वार जाएगा पांच वार जाएगा अब सबसे बड़ी भिन्ने से में कौन सी है जो सबसे बड़ा निकल के आया है वही सबसे बड़ी भिन्ने पांच सबसे बड़ा है पांच बटे छे से निकल के आया है सबसे बड़ी तता सबसे छोटी भिन का अंतर क्या है दोनों का अंतर कर लीजिए मतलब जादा मैंसे कम को घटा दीजिए तो बड़ी मैंसे छोटी को घटा देंगे अंतर निकल के आ जाएगा तो नीचे 6 और 5 का LCM दे लेंगे कितना हो जाएगा 6 पंजे 30 हो जाएगा कि लिए 6 से 30 कितनी बार इकटेगा 5 बार 5 का 5 मल्टिप्रे कितना 25 5 से 30 कितनी बार इकटेगा 6 बार 6 का 3 मल्टिप्रे कितना 18 तो 25 में से 18 जाएगा कितना बच्चे का 7 बटे में कितना आ जाएगा 33 तो 60 बटे 30 मैं दे रखा है यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा कभी भी आपसे बड़ी भिन और छोटी भिन का अंतर पूछा जाए तो क्या करेंगे सबसे पहले तो आप पता कीजिए बड़ी भिन कौन सी है छोटी भिन कौन सी है पता करने का तरीका भी मैंने आपको बता दिया दोनों का अंतर कर लीजे जो अंतर है उससे उपरवाली संक्या में भाग दे दीजे केलियर दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा बड़ी भिन और छोटी भिन कौन सी है दोनों का अंतर कर लीजे किलियर है कभी कभी अंतर की जगे आपसे पूछ लेता के गड़न फल क्या होगा तो चोटी भिनने का और बड़ी भिनने का क्या करना पड़ता गुणा करना पड़ता यदि गड़न फल पूछा जाता तो केलियर है तो उम्मिद करता हूँ जो concept है वो आपकी समझ में अच्छ तरीके से आ रहा होगा केलियर है दोस्तों अब देखते हैं अगला question अगला question है आपका 1 बटे 3, 3 बटे 4, 2 बटे 5, 6 बटे 7 का आरोही क्रेम है आरोही क्रेम का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रेम में पूछा गया है केलियर है तो सबसे पहले हम ये पता कर लेंगे सबसे छोटा कौन है सबसे बड़ा कौन है तो 1 और 3 का अंतर कितना आएगा दोस्तों 2 आएगा केलियर है दो का एक में भाग देंगे कितनी बार जाएगा पॉइंट 5 बार जाएगा केलियर है इन दोनों का अंतर कितना आजाएगा एक 3 और 4 कंतर है एक से उपर वाले संग्यां भाग देंगे कितनी बार जाएगा 3 बार जाएगा दो और पांच का अंतर कितना तीन आएगा किलियर है तीन आएगा दो और पांच का अंतर फिर इसमें भाग देंगे नहीं जाएगा तीन का तो पॉइंट लग जाएगा कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा कितली तीन चिंग 18 तक कटेगा फिर से 20 हो जाएगा फिर से 30 चंग 18 तक कटेगा तो .66 ही हो गया 6 का 7 का अंतर कितना है एक एक शुपरबाली संक्यां भाग देंगे कितनी वाल जाएगा 6 बार जाएगा तो तो सबसे बड़ी भिन कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है, यह आपको दोस्तों इसमें पता चल गया, आरो ही क्रेम का मतलब क्या होता है, छोटी भिन से स्टार्ट करता है, फिर उससे बड़ी भिन, फिर उससे बड़ी भिन, लास्टी में आएगी सबसे बड़ी भिन, ठीक है तो सबसे छोटी भिन इसमें कौन सी है सबसे छोटी भिन है 0.5 यह हमारी सबसे छोटी होगी एक नमबर उससे बड़ी कौन सी है इससे बड़ी है दोस्तों 0.66 यह आपकी दूसरे नमबर की भिन होगी इससे बड़ी कौन सी है 3 यह आपकी तीन सिरे नमबर की भिन होगी सबसे बड़ी के लिए रहें, तो एक नमबर की भिन कौन सी है, सबसे चोटी, एक बट्टे तीन आपकी सबसे चोटी भिन है, एक बट्टे तीन सबसे चोटी भिन है, तो आरोई क्रेम में सबसे पहले क्या लखेंगे, सबसे चोटी भिन लिख लिया, फिर इससे बड़ी कौन सी है, दूसरे नमबर पर कौन सी है 0.66 दो बटे 5 से निकल के आई है तो दो बटे 5 आपकी दूसरे नमबर की हो जाएगी इससे बड़ी कौन सी हो जाएगी 3 बटे 4 दोस्तो इससे बड़ी हो जाएगी और सबसे बड़ी कौन सी हो जाएगी यहां भी एक बट्टे तीन है यहां भी इन दोना में एक बट्टे तीन नहीं है पहले तो इन दोना में हमारा आंसर होगा एक बट्टे तीन के बाद क्या है दो बट्टे पांच क्या यहाँ पर दो बट्टे पांच नहीं है यह भी हमारा आंसर नहीं होगा इसे चकरेंगे एक बट्टे तीन दो बट्टे पांच एक बट्टे तीन दो बट्टे पांच बढ़ते हुए क्रेम में लगाएंगे और सबसे बाद में क्या आएगी सबसे बड़ी भिनना आएगी के लिए दोस्तों उम्मिद करता हूँ ये कंसेप्ट भी आपको अच्छे तरीके से समझी में आ गया होगा अब देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है आपका तीन वटे पांच तथा साथ वटे तीन के ब्यूत करेम में का योग क्या है कि लिए दोस्तों ब्यूत करेम में का योग तो ब्यूत करेम का मतलब क्या होता है उल्टा तो आप क्या करेंगे इनका भी ब्यूत करेम कर लीजिए उल्टा, उल्टे का मतलब है 5 ऊपर चला जाएगा 3 नीचे आजाएगा, इसका भी व्यूत करम कर लो 3 ऊपर चला जाएगा 7 नीचे आजाएगा व्यूत करमों का योग तो पूछा गया है तो योग के विलिए क्या करेंगे इनका यूग कर लीजे मतलब पिलस कर लीजे किलियर दोस्तों आप से कहा गया था तीन वटे पांच ता ता साथ वटे तीन के व्यूत करेमों का यूग तो हमने इनका व्यूत करेम कर लिया मतलब पलट लिया यूग करना है तो पिलस करना है किलियर है अब क्या करेंगे इनका LCM ले लिचे तो साथ तीन का LCM कितना होगा साथ तीयाई 21 हो जाएगा अब तीन से किस कितनी बारी कटेगा साथ बारी साथ पच्चे कितना हो जाएगा 35 हो जाएगा के लिए दोस्तों पिलस का साइन है पिलस साथ ते कितनी बार कटेगा ती T option में दे रखा है здесь fiak speech answer हो ठीक है UX के लेकिन वह संख्या को उम्मीद करता हून ये question भी समyज में आ गया होगा अब देखते हैं अगला question अगला question आपका किसी संख्या का तीन चौथाई nahe तो वह संक्या क्या है देखे किसी संक्या का 3-4 कितना दे रखा है 9 लेकिन हो संक्या हमें नहीं पता है तो उस संक्या को हम क्या करते है X माल लेते है अब X का 3-4 कितना दे रखा है 9 X का 3-4 मतलद 3-4 X का कर लेते है 3-4 X का 3-4 कितना दे रखा है 9 नो दे रखा है, मतलब यह 9 के बराबर है, बत समझ में आगी, कोई संख्या है, उसका 3 चौथाई 9 दे रखा है, तो X का 3 चौथाई कितना दे रखा है, 9, अब यह 3 से 9 कितनी वारी कट जाएगा, तीन वार कट जाएगा, और 4 का 3 का मल्टिप्लाई हो जाएगा, तो X बराबर तो वीडियो में कोई भी डाउट नहीं होगा, यदि किसी भी कोश्चन में डाउट हो, तो कमेंट बॉक्स में बता देना, यदि वीडियो पसंद आया, तो लाइक करना और दोस्तों में भी शियर करें, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लीजिए, और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों, धन्यवाद,